हेलो फ्रेंड्स, आज हम देखेंगे उपवाक्य को पहचानने का ट्रिक। हमेशा पेपर में आता है कि इस वाक्य में कौन सा उपवाक्य है पहचानिए, तो हमें बहुत दिक्कत होता है, तो हम उसको ट्रिक के माध्यम से पहचान लेंगे। बहुत ही आसान है, इससे आसान कुछ नहीं है। तो उपवाक्य हमें पता है कि तीन होता है। कौन को उपवाक्य? तो संज्ञा उपवाक्य, विशेषण उपवाक्य और क्रिया विशेषण उपवाक्य। तो संज्ञा उपवाक्य को हम कैसे पहचानेंगे? तो यदि किसी भी वाक्य में आपको की शब्द दिख गया, उपवाक्य के पहले की दिख गया ये, तो वहाँ पे संज्ञा उपवाक्य आपका हो जाएगा। कैसे हो जाएगा संज्ञा उपवाक्य? जैसे वाक्य में देख लीजिए, एक वाक्य दिया है कि राम ने कहा कि मैं पढ़ूंगा, तो इसमें मैं पढ़ूंगा वाक्य है, तो इससे पहले क्या आ गया? मैं पढ़ूंगा उपवाक्य है, तो इससे पहले की आ गया। तो की जिस भी वाक्य में आ जाएगा वहाँ पे संज्ञा उपवाक्य होता है। ठीक, तो ये की को ध्यान देंगे कि यदि की आ गया तो संज्ञा उपवाक्य है। अब आते हैं विशेषण उपवाक्य। इसमें क्या होता है? जो, जैसा, जितना, ये तीनों वर्ड को ध्यान देना है। जो, जैसा, जितना, यदि ये तीनों किसी भी वाक्य में आपको दिखें तो वहाँ उपवाक्य आपसे पूछे तो वहाँ पे विशेषण उपवाक्य हो जाएगा। जैसे देख लीजिए कि वह आदमी जो कल आया था, तो यहाँ पे कौन सा उपवाक्य है? विशेषण उपवाक्य है। जो आ गया ना, तो इन तीनों शब्द को ध्यान देना है कि जो, जैसा, जितना, यदि ये तीनों आ गया वाक्य में तो वहाँ विशेषण उपवाक्य होगा। अगला है हमारा क्रिया विशेषण उपवाक्य। इसमें क्या होता है? इसमें आपको जब, जहाँ, ज्यों, जिधर, यद्यपि, प्रायः, ये छह शब्द को ध्यान देना है। यदि ये छह शब्द आपको दिख जाएं किसी भी वाक्य में तो वहाँ क्रिया विशेषण उपवाक्य होता है। जैसे देख लीजिए वाक्य प्रयोग करके कि जब पानी बरसता है तब मेढक बोलते हैं, तो जब आ गया ना, तो जब और तब आएगा तो कौन सा उपवाक्य होगा? क्रिया विशेषण उपवाक्य होगा। तो जब पानी बरसता है तब मेढक बोलते हैं, क्रिया विशेषण उपवाक्य है। तो आप ध्यान देंगे, ऐसे भी पहचान सकते हैं। आप की को ध्यान देंगे कि यदि की आ जाता है, क्या यदि की आ जाता है तो वहाँ पे हमारा संज्ञा उपवाक्य हो जाएगा। ये तीन शब्द ध्यान देना है, जो, जैसा, जितना। जो, जैसा, जितना, यदि ये आ जाए तीनों शब्द तो वहाँ विशेषण उपवाक्य हो जाएगा।
यदि हमें संज्ञा उपवाक्य और विशेषण उपवाक्य क्लियर है तो हम क्रिया विशेषण अपने आप पहचान जाएंगे। आपको ये छह शब्द याद करने की नहीं ज़रूरत है अगर संज्ञा और विशेषण उपवाक्य आपका क्लियर है, क्योंकि हम वाक्य में पहचान लेंगे कि की नहीं है तो संज्ञा उपवाक्य नहीं होगा, जो जैसा जितना ये तीनों शब्द नहीं है तो वहाँ विशेषण उपवाक्य नहीं होगा। तो हम दिमाग लगाएंगे कि तीन ही उपवाक्य होते हैं, तो संज्ञा नहीं है, विशेषण नहीं है, तो बचा क्रिया विशेषण उपवाक्य, तो वही होगा। ठीक, ऐसे भी पहचान सकते हैं। या तो आप क्रिया विशेषण उपवाक्य का भी याद कर लीजिए कि जब, जहाँ, ज्यों, जिधर, यद्यपि, प्रायः, ये तीनों शब्द जहाँ आ गए वहाँ क्रिया विशेषण उपवाक्य होता है। बाकी संज्ञा उपवाक्य का और विशेषण उपवाक्य का आपको विशेष ध्यान देना है। संज्ञा उपवाक्य का तो आसान है, केवल आपको की याद रखना है, और विशेषण उपवाक्य में भी आसान है, जो जैसा जितना। ठीक, तो अच्छा लगा होगा आप लोगों को, समझ में आया होगा। आ, बिल्कुल छोटा सा वीडियो है और थोड़ा फास्ट है ये, क्योंकि ट्रिक है ये, तो इसको विस्तार से क्या पढ़ना है बस अपने दिमाग में बैठा लीजिए ताकि अगली बार उपवाक्य गलत ना हो। अच्छा लगा तो कमेंट करके बताइए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.